साथियों, ग्लोबल होते भारत में, आपका योगदान भी बहुत होने वाला है, अहम होने वाला है। आज भारत में, लोकल के प्रती जो क्रेज पैदा हुआ है, वो वैसा ही है, जब आज हदी के आंदोलों के समय, स्वदेशी वस्तों के लिए पैदा हुआ था। अर्से तक हमने देखा कि लोग ये बताया करते थे कि ये चीज हमने उस देश से खरी दिये हैं ये चीज उस देश की हैं लेकिन आज भारत के लोगों में अपने स्थानी उत्पादों के ले करके गर्व की नई अनुभूती आई है आपको भी पता होगा आज से 20 साल 10 साल पहले जब आप घर चिठी लिखते थे कि मैं फ़लानी तारीकों आ रहा हूं तो फिर घर से चिठी आते थी आते समय ये ले आना आज जब जाते हो तो घर से चिठी आते हैं कि यहां सब मिलता है मतलाना मैं मैं सही बता रहा हूं को नहीं बता रहा हूं यहीं है ना दोस्तों यही ताकत है और इसलिए मैं कहता हूं वोकल फर लोकल लेकिन आपका लोकल यहां वाला नहीं देश्टों यह जो यह जो दम पैदा हुआ है ना इस चीज को बनाने में किसी भारतिय की महनत लगी है उस हर प्रोड़क के किसी भारतिय के पसीने की महक है दोस्तों उस मुट्टी की सुगंद है दोस्तों और इसलिए जो हिंदुस्तान में बना हुआ हो हिंदुस्तान के मिट्टी की जिसमें सुगंद हो हिंदुस्तान के युवा का जिसमें पसीना लगा होels वो हमारे लिए फैसन स्टेटमेंट होना चाहिए दोस्तों आप देखिए एक बार ये फिलिंग अनुभाव करेंगे न तो वाइब्रेशन अगल वगल में पहुंचते देर ने लगे लोगो और फिर देखना फिर देखना जब जाओगे आप कि भी मैं हिंदुस्तान जा रहा हूं दस दिन के लिए तो यहां से लोग चिठी देंगे कि बापी साते से मैं हिंदुस्तान से ले आना ऐसा होना चाहिए गा नहीं होना चाहिए यह काम आपको करना चाहिए गा नहीं करना चाहिए कि देजियों में एक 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 शांदार उदान बताता हूं आपको बड़ा सिंपल से उदान बताता हूं कि और मैं उदान देना चाहिए खादी आपने से सब खादी को जानते हैं कि खादी और नेता चोली दामन का नाता था नेता और खादी अलग नहीं होते थे खादी आते ही नेता दिखता था नेता दिखते ही खादी दिखती थी जिस खादी को महत्मा गांधी ने जिया जिस खादी ने भारत में आजधी के आंदोरन को ताकत दी लेकिन दुर्वाग्य से आजधी के बाद उस खादी का भी वही हाल हुआ जो आजधी के दिवानों के सपनों का हुआ था क्या देश का अदाइद पर नहीं था जिस खादी से गरीब मा को रोजी में लिए जिस खादी से विद्वा मा को अपने बच्चों को बड़ा बनाने के लिए सरहारा मिलता था लेकिन धीरे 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 उसको उसके नसीब पर छोड़ दिया गया और एक प्रकार से वो मुर्त्यू के कगार पर आके खड़ा था मैं मुख्य मंत्री बना तो मैंने बिड़ा उठाया मैंने कहा भी आप बड़े गर्व से कहते हैं गर्मे किसे को कि मेरे पास यह फैब्रीक है यह फैब्रीक है यहां की सारी है यहां का कूर्ता है कहते हैं न यहां बोलो तो सही सच मुलने में क्या जाता यार तो मैं कहता था यार एकाथ खादी भी तो रख लो मेरे पास यह फैब्रीक है फैब्रीक है खादी भी रख लो साथियों बात बहुत छोटी थी लेकिन मैं आज देश के सामने सर जुकाता हूँ मेरे देश ने इस बात को भी गले लगाया और आपको जान करके आज आनन्द होगा आज हादी के 75 साल के बाद पहली बार जब बेश आज हादी का आमरित महोत्सों मना रहा है इस वर्ष खादी का कारोबार एक लाग करोड रुपियों को पार कर गया पहली बार हुआ कितने गरीब कितने गरीब विद्वा माताओं को रोजी रोटी मिली हुगी दोगो पिते आठ साल में खादी के उत्पादन में जो लगवक पौने 200 प्रतिशत की वृद्धी हुई है और आप दारिया देखिए दारा देखिए दोस्तों मैं जिस मिजाद से स्टार्ट अप की बात करता हूँ उसी मिजाद से खादी की भी बात करता हूँ जिस मिजाद से मैं सेटेलाइट की बात करता हूँ उसी मिजाद से मैं सॉइल की भी बात करता हूँ कि भारत के लोकल को ग्लोबल बनाने में आप भी मेरा साथ दीजिए यहां के लोगों को भारत के लोकल की विवित्ता भारत के लोकल की ताकत भारत के लोकल की खुखसूरती से परिचेत आप बहुत आसानी से करवा सकती है